हेलो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करूंगी करीना कपूर की मूवी jaane Jaan को। तो डायरेक्ट स्टोरी पर आते हैं। स्टोरी के फर्स्ट शॉट में हमें नरेन नाम का आदमी दिखाया जाता है जो फांसी लगा रहा होता है। तभी उसके गेट पर कोई आता है। ये सबसे उसकी नींद घबराहट में खुल जाती है। अब सीन शिफ्ट होता है। अब हमें माया डिसूजा नाम की औरत दिखाई जाती है जो कि अपनी बेटी तारा के साथ रहती है। वो एक सिंगल मदर है और अपना घर चलाने के लिए एक छोटा सा कैफ़े चलाती है। नरेन जो कि माया का पड़ोसी है, वो अपने घर से माया को आते जाते देखा करता था। नरेन एक स्कूल टीचर है जो कि रोज़ माया को देखने माया के कैफ़े जाया करता था। यहाँ पता चलता है कि नरेन माया को पसंद करता है और ये बात माया और वहाँ के स्टाफ को भी पता है, इसलिए वो रोज़ कैफ़े आता है। एक दिन जब नरेन खाना लेने माया के कैफ़े जाता है, तभी कैफ़े में एक आदमी आता है जिसे देखकर माया बहुत डर जाती है। बाद में पता चलता है वो आदमी और कोई नहीं बल्कि माया का पति अजीत मात्रे है और माया का भी असली नाम सोनिया है और वो अजीत से भागकर चौदह साल पहले यहाँ आ गई थी। अब हमें मुंबई में करण नाम का आदमी दिखाया जाता है जो कि मार्शल आर्ट्स में ट्रेंड है और साथ ही साथ पुलिस में काम करता है। उसे कमिश्नर साहब बुलाकर अजीत को ढूंढने का काम देते हैं क्योंकि अजीत भी पुलिस में है। अजीत की फ़ोन लोकेशन से करण को पता चलता है कि वो इस वक्त नेपाल में है, जहां माया भी रहती है। अजीत फिर से माया से मिलने आता है पर माया घबरा कर वहां से भाग जाती है। नरेन देखने में तो सीधा साधा टीचर है पर वो मैथ्स में जीनियस है और साथ ही साथ जूडो कराटे में भी बहुत ही बेहतरीन है। रात में जब माया और उसकी बेटी तारा घर पर होते हैं तभी वहाँ अजीत आ जाता है और माया से बोलता है उसकी बेटी देने को। दरअसल अजीत लड़कियाँ सप्लाई करता था और अब उसकी गंदी नज़र माया की बेटी पर पड़ गई थी। इसी तरह सालों पहले उसने माया को भी बेचा था शादी के बाद। माया उसे पैसा देकर भगाने की कोशिश करती है पर वो नहीं सुनता है और माया को डराने धमकाने लगता है। इतने में उसकी बेटी इमर्शन रॉड से उसके सर पर मारती है। फिर हाथापाई के दौरान माया इमर्शन रॉड की तार से उसका गला खींचती है और तारा उसका हाथ पकड़ती है, जिसके बाद अजीत मर जाता है। फिर माया अजीत की लाश घसीट कर ले जाने की कोशिश करती है पर अजीत के वजन के कारण नहीं कर पाती है। जिसके बाद नरेन माया को गेट से बाहर से बोलता है, मैं आपकी बॉडी ठिकाने लगाने में मदद कर सकता हूँ। जिसके बाद माया पूछती है, आपको कैसे पता मर्डर के बारे में? जिसमें वो बताता है कि जिस हिसाब से आप कैफ़े में उस आदमी को देखकर डरी थी और अभी का डर बिल्कुल सेम टू सेम है।
बाहर पड़ा सिगरेट का टुकड़ा और कालीन में लिपटा हुआ उस आदमी का जूता, इससे साफ पता चलता है कि वो आदमी मर चुका है। उसके बाद नरेन अजीत की बॉडी चेक करता है, जिससे पता चलता है वो पुलिस में था और नेपाल में तीन दिन के लिए होटल लेकर रुका था। अजीत के सारे कपड़े नरेन उतार कर उसकी बॉडी को ठिकाने लगा देता है और माया से कहता है, रॉड साफ करके सारी जगह साफ कर दीजिए, कहीं कोई निशान ना रहे। अब करण नेपाल पहुंच जाता है अजीत को ढूंढते ढूंढते और उसे माया के कैफ़े में नरेन मिलता है। नरेन करण का बचपन का दोस्त रहता है, वो उसे देखकर बहुत खुश होता है। करण माया और नरेन से अजीत के बारे में पूछता है, पर दोनों पहचानने से साफ इनकार कर देते हैं। करण उसी होटल में जाता है जहां अजीत रुका था। तब उसे पता चलता है कि उसका सामान अभी भी होटल में ही है, जिससे वो समझ जाता है कि अजीत नेपाल में है। अजीत जिस स्कूल को ढूंढते ढूंढते नेपाल आया था, वहां पर करण को माया दिखती है। इंडियन ओरिजिन होने के कारण उसे माया पर शक होता है। जब वो उसके बारे में पता करवाता है, तब उसे पता चलता है माया ही सोनिया है, अजीत की बीवी। वैसे तो नरेन ने माया से कहा था कि अजीत की बॉडी पुलिस को कभी नहीं मिलेगी, पर फिर भी करण को उसकी बॉडी मिल जाती है, वो भी बहुत बुरी हालत में। अजीत का फेस पत्थर से कूच दिया गया था, उसके कपड़े और हाथ की उंगलियां जला दी गई थी ताकि उसकी पहचान ना हो सके, पर उसकी आईडी का छोटा सा टुकड़ा जलने से बच गया था और डीएनए मैच करने पर कंफर्म हो जाता है कि वो अजीत की बॉडी है। करण वापस से माया पास आता है अजीत के बारे में पूछने। अब वो पहचान जाती है और नरेन के कहने के अनुसार ऐसे दिखाती है जैसे कि अजीत जिंदा हो। वो करण से ये भी बताती है कि अजीत मुझसे मिलने दो तीन दिन पहले आया था। करण माया से पूछता है कि दस तारीख को आप कहाँ थी? माया बताती है कि मैं मूवी देखने गई थी करीब साढ़े पाँच से छः के बीच, फिर डिनर और फाइनल में कारियोकी बार अपनी बेटी के साथ, और फिर वो ग्यारह तक घर आ गई थी। दरअसल पोस्टमार्टम से पता चला था कि अजीत की मौत दस तारीख को रात सात बजे हुई थी। करण को उसकी बात हजम नहीं होती कि थर्सडे को ये लोग बाहर गए थे घूमने टहलने, बल्कि फ्राइडे को उसकी बेटी का स्कूल रहता है। फिर भी करण माया को कपड़े बदलते देख लेता है और उसके दिमाग में बस माया नाचना शुरू कर देती है उसकी हॉटनेस के कारण। माया नरेन को थैंक यू कहती है इतनी मदद करने के लिए। अगले दिन पुलिस वापस माया पास जाती है फिल्म टिकट देखने के लिए। पहले तो माया कहती है शायद मैंने फेंक दिया होगा, फिर वो गंदे कपड़े से टिकट निकाल कर दिखाती है।
वो ये सब नरेन के कहने अनुसार कर रही थी। नरेन माया को कॉल करके पूछता है कि करण ने तारा से स्कूल में क्या पूछताछ की। तारा बताती है कि वो फिल्म के बारे में पूछ रहे थे, फिर डिनर और कैरियोके बार के बारे में भी। करण नरेन के घर जाता है उसे मिलने। वहाँ उसे पता चलता है कि माया उसकी पड़ोसी है। वो नरेन से बोलता है कि तेरी पड़ोसी तो बहुत हॉट है, क्या तू मेरे लिए उस पर नज़र रखेगा, क्योंकि वो सस्पेक्ट है। यहाँ ये पता चलता है कि नरेन अपने लुक्स को लेकर बहुत खुश नहीं है और वो कहीं ना कहीं करण के लुक से थोड़ा इनसिक्योर है। अगले दिन पूछताछ के लिए करण माया को कैफ़े लेकर जाता है। वहाँ माया गुस्से में नेपाली में उसके लिए बहुत ही ज़्यादा तीखी सॉस ऑर्डर कर देती है ड्रैगन मोमोज के साथ। करण मिर्ची वाली सॉस खाकर हिल जाता है। अगले दिन फ्लर्ट करते करते करण माया को कैरियोके बार लेकर जाता है। माया बहुत अच्छे से तैयार होकर करण के साथ जाती है। नरेन ये देखकर बहुत जलता है। वहाँ कैरियोके बार में दोनों बहुत इंजॉय करते हैं और ये सब करते नरेन चुपके से देखता है। वहाँ करण बार वाले से पूछता है माया को दिखाते हुए कि क्या ये लड़की दस तारीख को आई थी? बार वाला कहता है हाँ। जब माया कैरियोके बार गई थी तब पुलिस का एक आदमी माया के घर से हीटर लेकर चला गया था चेक करने के लिए कि उसकी मौत क्या इसी हीटर से की गई है या नहीं, पर हीटर मैच नहीं करता है। करण माया के स्टाफ से बातचीत करता है, जिसमें उसे पता चलता है कि नरेन माया को पसंद करता है, जिस कारण वो हमेशा कैफ़े आता रहता था। मगर नरेन ने करण से झूठ बोला था कि वो कभी कदार ही यहाँ आता है कैफ़े में, जिस कारण अब शक नरेन पर जाने लगता है। नरेन को माया कहती है, आपने मेरी बहुत मदद की, जबकि हमारे बीच कुछ नहीं है, फिर भी। ये सुनकर नरेन अपने घर जाकर बहुत रोता है। उसके बाद नरेन पुलिस स्टेशन जाता है और बोलता है कि अजीत को मैंने ही मारा है माया के कहने पर। करण पूछता है, क्या माया ने खुद कहा था ये? तो वो बोलता है, नहीं, उसने ये इशारे से बोला था। दरअसल नरेन ने अपने घर की दीवार पर होल करके माया के घर की बात सुना करता था और हर कही बात मान लेता था, अगर वो नॉर्मल डिस्कशन हो तब भी। माया ने खुद में कहा था कि अजीत मर जाता तो मेरा पीछा छूट जाता, इस कारण मैंने अजीत को मार डाला। इससे साबित हो जाता है कि नरेन साइको है और माया को आज़ाद कर दिया जाता है। जाने से पहले माया एक बार नरेन से अकेले मिलना चाहती थी।
वो नरेन से पूछती है कि आपने मेरी जान क्यों बचाई, जिस पर नरेन कहता है जैसे आपने मेरी जान बचाई थी। माया पूछती है कब? नरेन बोलता है जिस दिन आप घर में रहने आई थी उस दिन मैं फांसी लगाने जा रहा था, क्योंकि मैं दस साल से एक मैथ का सवाल सॉल्व कर रहा था, पर मेरे से केवल 46 मिनट पहले किसी और ने उस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया और मैं अपने पहले प्यार मैथ से दूर हो गया। तभी आपने मेरा गेट खटखटाया और मैं वापस से अपने पहले प्यार मैथ्स के लिए लग गया। यहाँ जेल में रहते रहते अब मैं अपना पहला प्यार मैथ को ज़्यादा टाइम दे पाऊँगा। फिर वो पूछती है मैंने तो अजीत को नौ तारीख को मारा था, फिर पोस्टमार्टम में दस तारीख कैसे आई? नरेन बताता है कि मैंने पैसा देकर एक भिखारी को उसी होटल में ठहराया था जिसमें अजीत रुका था। फिर उसे पत्थर से कूच कर मार डाला और उसके हाथ भी जला दिए ताकि फिंगरप्रिंट मिट जाए। फिर मैंने उसके कपड़े जला दिए और थोड़ा सा आईडी प्रूफ छोड़ा ताकि उसकी पहचान हो सके, और उसके बाद हेड पर हीटर के निशान ऐसे ही बनाए जैसे अजीत के थे, और इस मैथ प्रॉब्लम में suspect x मैं बन गया। यहाँ ख़त्म होती है ये मूवी। दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। फिर मिलेंगे। Thanks for watching. Bye bye.